कि जो अभी NEET PG होता है वो ख़त्म हो जाएगा, उसका कोई मतलब नहीं होगा यहाँ पर। और इसी फाइनल रिजल्ट से फिर आपकी डिसाइड होगी मेरिट लिस्ट। जो सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, उसमें अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वो NEXT Exam में पास नहीं है तो एम बी बी एस में पास नहीं माने जाओगे, डिग्री आपको नहीं मिलेगी। जो स्कोर है इसका वो तीन साल तक वैलिड होगा। गवर्नमेंट है वो चाहती है कि जितना भी प्रोडक्ट बाहर निकले मेडिकल कॉलेज से, चाहे एकदम चौकस होना। दो हज़ार उन्नीस से पहले एम बी बी एस बी डी एस से रिलेटेड जितने भी रूल रेगुलेशन गाइडलाइन थी वो सब एम सी आई देखा करता था। दो हज़ार उन्नीस में एंट्री हुई एन एम सी की, जिसके आने के बाद ढेर सारे नियमों में बदलाव किए गए और उन्हीं में से एक बदलाव है NEXT Exam का, जिसकी अभी चर्चा बहुत ज़्यादा बनी है। ये NEXT Exam, बताऊंगा आपको इसके बारे में। अगर आप एम बी बी एस करने जा रहे हैं इंडिया से या किसी भी फॉरेन कंट्री से, तो NEXT Exam के बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ ये उन बच्चों के लिए भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो यहाँ पर आयुष कोर्सेज में एडमिशन लेते हैं, क्योंकि जब भी ये NEXT Exam लागू होगा तो ये सब पर लागू होगा। बात करूंगा इस वीडियो में NEXT Exam के हर वो पॉइंट की जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर कोई भी पॉइंट आपको समझ नहीं आता तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ आपको इस वीडियो को हर उस बच्चे को व्हाट्सएप पर शेयर करना है जो भविष्य में डॉक्टर बनना चाहता है, जिससे कि NEXT Exam से रिलेटेड उसका कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी सवाल ना हो, वो अच्छे से जिस भी डिग्री में एडमिशन लेना चाहे आराम से ले सकता है। चलिए बढ़ते हैं। तो मैं हूं आपका प्यारा श्लोक सर, पिछले सात साल से NEET के लिए केमिस्ट्री पढ़ा रहा हूं। आपको ढेर सारे वीडियो लेक्चर हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे, जिनको करने के बाद आप अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कर सकते हैं। मैंने वन शॉट भी यहां पर कराए हैं और N C E R T underline series भी कराई है, तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर उसको जरूर चेक करिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर NEXT Exam की। मैंने आपको बता ही दिया है कि NEXT Exam का मतलब क्या है, नेशनल एग्जिट टेस्ट। सबसे पहले जानते हैं ये है क्या। तो देखिए, एम बी बी एस का जो फाइनल ईयर का जो अभी पेपर होता है वो थ्योरी बेस्ड पेपर होता है। ये जो NEXT Exam है ये उसी की जगह पर लाया जाएगा। मतलब एम बी बी एस के जो लास्ट ईयर का थ्योरी पेपर होगा उसको नहीं कराया जाएगा, उसको रिप्लेस करके एम सी क्यू बेस्ड एग्जाम कराया जाएगा, जो कि ऑल इंडिया में जितना के लिए सेम होगा। तो ये जो एग्जाम है वो एम सी क्यू बेस्ड होने वाला है और लास्ट ईयर एम बी बी एस के जो थ्योरी पेपर है उसको रिप्लेस करेगा। दूसरी बात यहाँ पर कि ये जो NEXT Exam है ये बच्चों दो स्टेप में कंप्लीट होगा। एक आपका स्टेप वन और दूसरा होगा स्टेप टू, ठीक है। स्टेप वन में क्या होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पर पेपर होगा, इसके साथ साथ जो आपके यूनिवर्सिटी प्रैक्टिकल होते हैं, जो प्रैक्टिकल एग्जाम होते हैं वो होंगे। इन दोनों को मिलाकर, पेपर प्लस प्रैक्टिकल को मिलाकर आपका नेक्स्ट स्टेप वन बनेगा। और ये जो स्टेप वन है यही डिसाइड करेगा कि आप एम बी बी एस में फेल होंगे या पास होंगे, इसी के मार्क्स डिसाइड करेंगे।
तो यहाँ पर आपके लिए ये पास करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर आप नेक्स्ट में पास हैं तभी जाकर आप एम बी बी एस में पास माने जाएंगे, वरना आपको डिग्री भी नहीं मिलेगी। समझ में आ गया? ये चीज़ ध्यान रखना है यहाँ पर। जैसे ही आपका ये एग्जाम हो जाएगा फिर आपको आगे बढ़ा दिया जाएगा इंटर्नशिप के लिए। ये इंटर्नशिप है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये इंटर्नशिप के लिए फिर आपको भेजा जाएगा। अभी क्या होता है कि फाइनल ईयर का एग्ज़ाम होता है और आपको जो है वो इंटर्नशिप के लिए भेज दिया जाता है। तो अब यहाँ पर क्या था, यहाँ पर एक बहुत बड़ा लूप क्रिएट होता था। क्यों लूप क्रिएट होता था मैं आपको समझाऊंगा, यहाँ पर ज़रा देखिएगा। यहाँ पर लूप ये क्रिएट होता था, जैसे ही फाइनल ईयर के पेपर होते थे बच्चे अपनी पीजी एग्जाम की तैयारी कर रहे होते थे, NEET PG की तैयारी कर रहे होते थे, और वो क्या करते थे, इस इंटर्नशिप को स्किप करते थे, ठीक है। बी एच यू से मैं हूँ और मैं आपको बताऊं, बहुत ही ज़्यादा ये मुझे बताते हुए अच्छा तो नहीं लग रहा है, लेकिन यहाँ पर ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं, ठीक है। एम बी बी एस वाले बच्चे जो होते हैं अपनी जगह पर किसी दूसरे ट्वेल्थ पास या किसी भी नर्सिंग वाले या किसी को भी ड्यूटी पे लगा जाते हैं और वो चले जाते हैं पीजी की तैयारी करने, ठीक है। जो भी उनको पैसा मिलता है उसमें से थोड़ा उसको दे देते हैं, बाकी अपने पास रखते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। ये एम बी बी एस वाले नहीं करते, यहाँ तो बी डी एस वाले, बी एम एस वाले, एम बी बी एस वाले सब करते हैं, क्योंकि हर किसी को पीजी चाहिए ना भाई। पीजी इसी वजह से तो ये हर जगह होता है, यही नहीं किसी भी मेडिकल कॉलेज में आप जाइए वहाँ पर हर किसी एम बी बी एस वाले बच्चे, बी डी एस वाले बच्चे जो भी भविष्य में पीजी करना चाहता है उसके ऊपर प्रेशर रहता है कि भैया यूजी कंप्लीट करने के बाद मुझे पीजी कंप्लीट करना ही करना है, क्योंकि इतना ज़्यादा सिलेबस होता है, अभी वो लगातार पढ़ते हुए आ रहा है, ज़रा भी बीच में गैप हुआ तो पीजी निकालना और ज़्यादा टफ हो जाता है और सीटें भी बहुत कम होती हैं। तो यहाँ पर एक लूप होल क्रिएट हो रहा है, बच्चा को इंटर्नशिप करनी चाहिए, उसे जाकर वहाँ जो ओ पी डी है वहाँ बैठना चाहिए, सीखना चाहिए कि कैसे पेशेंट आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें, कैसे उनकी डायग्नोसिस बनानी है, कैसे उनकी हिस्ट्री लेनी है, उसको छोड़कर वो किताबों में लगा होता है क्योंकि उसे पीजी निकालना है, ठीक है ना। तो उस चीज़ को बचाने के लिए अब यहाँ पर क्या किया है कि भैया तुम क्या करो, पहले ही अपने प्रैक्टिकल और एग्जाम को निपटा लो, फिर आप जाएंगे इंटर्नशिप में। जब आप बारह महीने की इंटर्नशिप करके आएंगे तब आपका करवाया जाएगा नेक्स्ट स्टेप टू। अब ये जो नेक्स्ट स्टेप टू है इसमें आपका केवल प्रैक्टिकल वाइवा होगा। ये आपका प्रैक्टिकल वाइवा का मतलब जो चीज़ें आपने यहाँ इंटर्नशिप में सीखी हैं आपके ये यूनिवर्सिटी वाले जो आपके टीचर होंगे वही लेंगे, जिस कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं उन्हीं के द्वारा ये कराया जाएगा, वही आपकी नॉलेज को चेक करेंगे कि क्या आपने इंटर्नशिप अच्छे से की है या नहीं की है, ठीक है ना। तब जाकर आपके इसके मार्क्स आपको दिए जाएंगे। ये पास हैं आप या फेल हैं ये इससे डिसाइड नहीं होगा, ये बस आपके नंबर को आगे बढ़ाएगा, मतलब और ऐड कर देगा। आपकी मेरिट लिस्ट जो बनेगी ना उसमें इसके नंबर भी ऐड होंगे, सब समझ में आया। तो तब क्या होगा आपका, आपने पहले ही दे चुके हैं ये वाला पेपर, ये वाला पेपर, इन दोनों को मिलाकर फिर आपका एक फाइनल रिजल्ट यहाँ पर तैयार होगा, ठीक है। ये नेक्स्ट स्टेप टू जो है वो आपका नॉलेज बेस होगा, ये फेल है या पास है वो डिसाइड करेगा। इन दोनों को मिलाकर आपका जो है वो फाइनल रिजल्ट यहाँ पर बनेगा।
और इसी फाइनल रिजल्ट से फिर आपकी डिसाइड होगी मेरिट लिस्ट, और उस मेरिट लिस्ट के क्या क्या फ़ायदे हैं आगे जानेंगे इसी वीडियो में। तो इतनी चीज़ें आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गई होंगी। अगर कोई भी सवाल है तो मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। अब आपके मन में आ रहा होगा इतना नाटक करने की ज़रूरत क्या थी भैया, इसकी रिक्वायरमेंट क्या थी। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट तो मैंने आपको ये बता दी। ये जो ड्रॉबैक है ना, ये स्टूडेंट के लिए भी बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है, क्योंकि वो इंटर्नशिप वाला जो इतना अपना गोल्डन पीरियड होता है, चार साल से जो बच्चा पढ़ते हुए आ रहा है, जो उसने पढ़ा है किताबों में, उसको सीखने का मौका सबसे अच्छे तरीके से डायरेक्ट पेशेंट से बात करके आप उसकी डायग्नोसिस बनाने का मौका आपको सीधा पहली बार इंटर्नशिप में मिलता है, और वो भी बच्चे अपनी पीजी की तैयारी में गवा देते हैं। इसी वजह से जो है बहुत बड़ा यहाँ पर लूप होल क्रिएट हो रहा था। तो ये सबके लिए इम्पॉर्टेंट है, ये हमारे देश के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मेडिकल कॉलेजों में भीड़ बराबर खूब बहुत ज़्यादा रहती है। हमारी गवर्नमेंट के लिए भी ज़रूरी है, डॉक्टरों की कमी है उनको पूरा करने के लिए। दूसरी बात जो है, ये उन बच्चों के लिए भी ज़रूरी है जो अब यहाँ पर एम बी बी एस पास करने जा रहे हैं, उनको भी जो है कुछ नॉलेज हो जाएगी, वरना बहुत सारे बच्चे तो कुछ कर ही नहीं पाते हैं, इसके बाद कॉन्फिडेंस ही नहीं आता उनके अंदर, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। दूसरा है यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए ये एग्ज़ाम जो है वो कराया जा रहा है। यूनिफॉर्मिटी का यहाँ पर क्या मतलब है? ये मतलब ये है जो फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट होते हैं, यानी कि जो बाहर से एम बी बी एस करके आ रहे हैं, उनका कहना था कि हमारे साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होती है। जो इंडिया में बच्चे कर रहे हैं उनका तो कोई एग्ज़ाम नहीं लिया जाता, हमारा बहुत तगड़ा एग्ज़ाम लिया जाता है, जिसकी वजह से हम लोग एलिजिबल ही नहीं हो पाते इंडिया में प्रैक्टिस करने के लिए। तो इस वजह से उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए ये भी एक बहुत बड़ा कारण है इंडिया में डॉक्टरों की कमी होने का। एम बी बी एस डिग्री तो लोगों को मिल जाती है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से वो प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं और वो काउंट भी नहीं होते हैं एज अ डॉक्टर। कोविड में ऐसे बहुत सारे फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट ने मीटिंग की थी हमारे हेल्थ मिनिस्टर के साथ और अपील की थी कि हमको भी प्रैक्टिस करने का मौका दिया जाए, जो कमी है कमी है डॉक्टरों की, चिल्ला रहे हो, हम लोग इतने भरे पड़े हैं, हम लोग कहाँ जाएंगे, ठीक है ना। कारण बस वही है कि वो एग्ज़ाम पास नहीं कर पाते हैं, इस वजह से उनको प्रैक्टिस नहीं करने दिया जाता। तो एक तो ये है। दूसरा यही है कि भैया जो इम्पोर्टेंस है वो सभी सब्जेक्ट को यहाँ पर देने की बात हो रही है। जितने भी चार सालों में आप सब्जेक्ट पढ़ते हैं वो सब के सब इम्पोर्टेंट होते हैं, लेकिन बच्चा याद क्या रखता है पूरे चार साल में? केवल वही सब्जेक्ट जो उसके NEET PG में पूछे जाते हैं। तो ऐसा नहीं है फिर वो सब कुछ भूल जाता है। तो भाई इतना पैसा, इतनी ईयर आप इसको दे रहे हैं तो किस लिए दे रहे हैं? एक अच्छा डॉक्टर बाहर निकले मेडिकल कॉलेज से तो उसके लिए सारी चीज़ें आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कैसे पेशेंट डील करोगे, कैसे उनकी डायग्नोसिस बनाओगे, कैसे उनका ट्रीटमेंट करोगे, इसके लिए आपको सारी सब्जेक्ट पर कमांड होनी चाहिए। और मैंने आपको अभी next step one step two में बहुत सारा नाटक है, अभी तो मैंने आपको अच्छे से बस समझा दिया, इसके अंदर सिलेबस में मैंने पूरा पढ़ा है। सिलेबस के अंदर जब आप जाओगे तो कई सारी चीज़ें आएंगी, ये भी तीन बार में वो आपका होगा वो, ठीक है ना। उसका जो सिलेबस है वो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, उसमें अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, आप बस इसके बारे में जानिए, ठीक है। जो एग्ज़ाम देंगे बच्चे तब आपको वो जानने की ज़रूरत होगा जब फाइनल ईयर में हो गए एम बी बी एस के आप तो। तो ये एक मैंने आपको बताया। अब बात आती है इसके बेनिफिट क्या होंगे, ये जो लाया जा रहा है, इतना नाटक किया जा रहा है, इसके बेनिफिट क्या होंगे। तो देखो भाई, मेरे हिसाब से इसके पांच सबसे बड़े बेनिफिट हैं। सबसे बड़ा जो तीन बेनिफिट हैं वो तो सीधा, चार बेनिफिट तो सीधा सीधा स्टूडेंट के लिए हैं, चार क्या सभी स्टूडेंट के लिए बेनिफिट ही हैं। देखो क्या है, सबसे पहली बात तो आप पास हैं या फेल हैं ये डिसाइड होगा। अगर NEXT Exam में पास नहीं है तो एम बी बी एस में पास नहीं माने जाओगे, डिग्री आपको नहीं मिलेगी, आप ऐसे ही जो है चार साल करके घूमते रहिए, ठीक है ना। जैसे ही आप पास करोगे वैसे ही आप इंटर्नशिप कर कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है ना, इंटर्नशिप आप यहाँ पर कर सकते हो। दूसरी बात, जब आप ये पूरा कंप्लीट कर लोगे तो आप एक ऑथराइज्ड डॉक्टर बन जाओगे, आपको registration मिलेगा। जब तक registration नहीं है डिग्री लेकर घूमते रहिए, आप प्रैक्टिस कर ही नहीं सकते। तो आपको ये जो तीन चीज़ें होती हैं एम बी बी एस के बाद वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। नेक्स्ट जो है सबसे बड़ा बेनिफिट तो यही है, इसके लिए ही तो पगलाए रहते हैं सब बच्चे कि जो स्टेप वन स्टेप टू को है, इसके द्वारा फाइनल रिजल्ट जो आएगा उससे मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और उसी से आपका पीजी में एडमिशन होगा, ठीक है ना। जो पीजी में एडमिशन होगा यानी कि जो अभी NEET PG होता है वो ख़त्म हो जाएगा, उसका कोई मतलब नहीं होगा। यहाँ पर जो बच्चे सालों लगा देते हैं, एम बी बी एस कर लेते हैं, दो तीन साल जो है वो लगे रहते हैं पीजी निकालने के लिए, उनका पता ही नहीं चलता वो कहाँ गायब हो गए हैं। मेरे साथ वाले बहुत सारे गायब, पता ही नहीं कि क्या कर रहे हैं, वो NEET PG की तैयारी कर रहे हैं। मुझे तो खैर पता है, लेकिन लोगों को नहीं पता कि अचानक से वो कहाँ गायब हो गया। तो NEET PG की तैयारी वो कर रहे हैं। ये चीज़ ख़त्म यहाँ पर हो जाएगी, बहुत आसान हो जाएगी सारी। जो गवर्नमेंट जॉब आती हैं उन गवर्नमेंट जॉब में आपको वरीयता दी जाएगी, कोई आपका एग्ज़ाम नहीं कराया जाएगा। सीधा आप आइए, नेक्स्ट का जो आपका स्कोर है वो दिखाइए, सीधा इंटरव्यू होगा और आप सीधे अंदर हो जाएंगे, कोई भी यहाँ पर आपसे लफड़ा नहीं किया जाएगा फिर, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा एक बेनिफिट आपके लिए होगा। नेक्स्ट जो होगा वो ये होगा कि भैया ये जो स्कोर है इसका वो तीन साल तक वैलिड होगा। तो इतनी सारी चीज़ें हैं, तो याद रखिए ये केवल एम बी बी एस वालों के लिए नहीं है, ये सबके लिए होगा। तो बस जो हमारी गवर्नमेंट है वो चाहती है कि जितना भी प्रोडक्ट बाहर निकले मेडिकल कॉलेज से, चाहे वो प्राइवेट का हो, चाहे वो फॉरेन कंट्री का हो या इंडिया के किसी भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का हो, वो एकदम चौकस होना चाहिए, वो मार्केट में बैठने लायक होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि कैसे पेशेंट को ट्रीट करना है। भले ही उसके पास पीजी डिग्री ना हो, यूजी डिग्री हो, लेकिन उसके पास कॉन्फिडेंस, उसके पास नॉलेज होनी चाहिए। इस वजह से जितने भी लूप होल हैं उनको ख़त्म किया जा रहा है, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो मुझसे ज़रूर पूछेगा। हाँ, एक और नियम में बदलाव किया गया है एन एम सी के द्वारा, वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इसके बाद करूँगा, वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा।
फिलहाल मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, व्हाट्सएप पर इसे शेयर करिए। Thank you so much.